नमस्कार दोस्तों DK Cyberjuan में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपका आधार कड कहीं गलत इस्तिमाल तो नहीं हो रहा है इसे कैसे आप चेक करेंगे इसी के बारे में आज आपको पूरा डीटियल में बताऊंगा तो वीडिय आपको Chrome में MI अधार लिएकर आपको सर्च करना है सर्च करने के बाद आपको सबसे पहले वाला लिंक पे क्लिक करना है उसके बाद आपको Login का Option मिलेगा तो Login वाले Option पे आपको क्लिक करना है तो यहाँ पे इंटर आधार नमर यहाँ पे आधार नमर आपको भरना है यह ज करने के बाद Login वाले उप्षन पे क्लिक करना है Login पे जैसे हैं क्लिक करेंगे तो आप अधार काट के Official साइड पे Login हो जाएंगे Login होने के बाद आपको थोरा सा नीचे आना है नीचे आएंगे तो आपको Authentication History का एक उप्षन मिलेगा इस पर आपको क्लिक करना है जैसे हैं इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो अठिंटिकेशन हिस्टोरी जो है खुल के आ जाएगा उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए Select Modility Modility में आपको क्या Select करना है All Select करना है क्योंकि आपको All देखना है ऐसे तो आप Biometric, Biometric OTP Demography, Demography, Biometric जो आपको Select करना होगा उसका आप History जो चेक कर सकते हैं लेकिन आपको All पर क्लिक करके आपको सभी को चेक कर लेना है तो All Select करेंगे उसके बाद आपको इसमें Start Date और In Date दिया है तो आपको किस तारिक से किस तारिक तक आपको चेक करना है डीटियल को देखना है तो उसमें आपको डेक्ट सेलेक्ट कर लेना है याद रखें इसमें आप 50 हिस्टोरी ही आप देख सकते हैं तो चले मैं सेलेक्ट कर लेता हूं और सेलेक्ट करने के बाद आपको Fetch Authentication History के ओप्सन पर किलिक करना है जैसे हैं Fetch History करेंगे तो आपका डीटियल जो है सो होजेगा तो आपको थोड़ा सा नीचे करना है नीचे करेंगे तो यहाँ पर आप न देख सकते हैं कि कि date में आपका अधार काड यूज़ किया है, modality उसका क्या है, status क्या है, aew account name क्या है, कि की जगा पर आपका यूज़ किया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे आप PDF में भी देखना चाहते हैं तो डाउनलोडिंग PDF करके आप PDF में देख सकते हैं यह जनकारी आपको कैसे लगे कमेंड में जरूर बताइए हमारे चैनल पनाएद चैनल को सब्सक्राइब किजिए तब तक के लिए टा टा बाए बाए मिलते हैं फिर शेक नए वीडियो में